अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Shiddat. Asra जिसे एहसास हो चुका है कि सुल्तान से शादी करने का फ़ैसला उसका बहुत गलत था, इसलिए वो तंजिया ही सुल्तान की तारीफ़ करती है। तो सुल्तान हंसते हुए कहने लगा, इतनी तारीफ़ मत किया करो, मैं मगरूर हो जाऊंगा। तो यहाँ पर असरा उसे आईना दिखाते हुए कहने लगी, आप तो मगरूर पहले से ही हैं, मैं भला आपको क्या मगरूर बनाऊंगी। तो यहाँ पर सुल्तान और भी कहका लगाकर हंसता है और कहने लगा, नहीं, तुमने मुझे पहचानने में गलती की, मैं मगरूर तो नहीं हूँ, मैं तो डाउन टू अर्थ हूँ। तो ऐसे में असरा कहने लगी, नहीं, आप बहुत मगरूर हैं। सुल्तान को तो आज वो मुंह ज़ोर जवाब देती है, जिस पर सुल्तान तो कुछ नहीं बोल सका, क्योंकि अब असरा के भाई की इतनी महंगी गाड़ी भी तो रखी है, उसका पास भी तो रखना है, वो असरा से बार बार लड़ाई भी कैसे करे। सुल्तान के ऑफिस जाने के बाद अब असरा हाला के पास बैठती है, चाय पीते हुए कहने लगी, हाला तुम्हें वो वक्त याद है जब हम लोग साथ थे, यूनिवर्सिटी में साथ हुआ करते थे, कितना अच्छा वक्त था ना। तो हाला तो जो कि असरा को ज़रा बर्दाश्त नहीं करती, असरा से हसद करती है, कहने लगी, हाँ अच्छा वक्त था लेकिन गुजर गया, हकीकत में जीना सीखो ना, माजी में नहीं। तो असरा पूछने लगी, अच्छा एक बात बताओ हाला, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगता कि मेरी सुल्तान से शादी हुई? तुम अब मुझसे उस तरह से बात नहीं करती जैसे यूनिवर्सिटी में किया करती थी। तो हाला बहुत ही बेरूही से कहने लगी, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, भाई ने किसी से तो शादी करनी थी, आपसे कर ली तो क्या हुआ। वो तो असरा को किसी खाते में डालती ही नहीं, जबकि असरा सुल्तान के साथ उसके घर वालों के साथ मिलजुल कर रहना चाहती है। ऐसे ही असरा की भाभी अलीज़े को एक एग्जीबिशन पर जाना था, तो असरा को साथ लेकर जाना चाहती हैं। असरा भी सुल्तान को ऑफिस में फ़ोन करते हुए कहने लगी, क्या मैं आपकी गाड़ी लेकर चली जाऊं, भाभी के साथ एग्जीबिशन पर जाना है। तो सुल्तान बड़ी ही बेदर्दी से कहने लगा, नहीं, मेरी गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर मेरे अलावा कोई नहीं बैठ सकता। अब ये असरा कोई तो नहीं, उसकी जीवन साथी है, उसका लाइफ पार्टनर है, लेकिन सुल्तान ये बात नहीं समझ सकता, इसलिए तो असरा परेशान हो गई। और फिर सुल्तान उसे कहने लगा, तुम्हें भाभी के साथ जाना है ना एग्जीबिशन पर, उन्हें कॉल करो और कहो कि वो ड्राइवर भेजें, गाड़ी भेजें, तभी तुम उनके साथ जा सकती हो। यार थोड़ा सा एटीट्यूड दिखाओ ना, इतना ज़्यादा क्यों छुप कर रहती हो। लेकिन असरा तो असरा है, सुल्तान नहीं जो सबको एटीट्यूड दिखाए। लेकिन फिर भी वो अपनी भाभी के साथ एग्जीबिशन पर जाती है। वो एक मॉल में थी कि वहीं पर सुल्तान को किसी लड़की के साथ देख लेती है और हैरान हो जाती है, सुल्तान ये किसके साथ है। तो अलीज़े भी परेशान हो जाती है, क्या मतलब तुम नहीं जानती कि ये कौन है, क्या पता कोई ऑफिस की कॉलीग हो। तो असरा कहने लगी, नहीं मैं नहीं जानती। होप सो यहाँ पर असरा अपनी भाभी को सुल्तान की नेचर के बारे में बता ही दे, क्योंकि असरा बहुत परेशान है। परेशानी के आलम में किसी न किसी के सामने तो दिल हल्का किया ही जाता है।
होप सो वो यहाँ पर अपनी भाभी को बता दे कि सुल्तान सी गर्लफ्रेंड्स हैं जो उन्हें हर वक्त कॉल मैसेजेस करती रहती हैं और मैं उनसे बहुत तंग हूँ।
की बहुत।
लेकिन खैर, अब पछताए क्या हो जब चिड़िया चुग गई खेत।